Welcome back to our YouTube channel. YouTube channel में आपका स्वागत है। नायब तहसीलदार का क्वेश्चन पेपर हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर का, यानी इससे पहले जो 2018 में एग्ज़ाम हुआ था। हाँ, तो ये बात तो सही है कि सिलेबस काफ़ी डिफरेंट होगा, लेकिन उतना भी डिफरेंट नहीं होगा। थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को मिलेगा इस सिलेबस से, इस पेपर से आपको थोड़ा सा आइडिया मिलेगा, उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और आपको हम बताते चले कि जो कंपोनेंट्स है, ऑलरेडी सिलेबस आपको पता है कि जनरल इंग्लिश होता ही होता है। यहाँ पे देख सकते हो आप जनरल इंग्लिश का क्वेश्चन इन्होंने पूछा है और जनरल इंग्लिश के ट्वेंटी मार्क्स से, याद रख लीजिएगा ट्वेंटी मार्क्स से। उसके बाद फिर जनरल इंग्लिश में और आपको करना क्या होगा, अब अब यहाँ पे बात आ रही है, पहले हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। जनरल इंग्लिश, जनरल इंग्लिश में कोई भी क्वेश्चन उठा के हम लोग पढ़ लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा गया है कि identify the clause of the underlined part of this sentence, you can go one whenever you want. तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है, identify clause of this of the underlined part. तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है। आपके पास ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद है, ये वाले ऑप्शंस है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है प्रिपोजिशंस का क्वेश्चन आता आया है। इन प्रिपोजिशंस में से आपको ढूंढना है कि कौन सा आ, ये है। खैर हम आगे नेक्स्ट कंपोनेंट देखेंगे तो आपको इंग्लिश का आइडिया, इवन पैसेज भी, पैसेज भी पूछी गई है पास्ट में। चलिए आगे अब देख लेते हैं। चलिए अब नेक्स्ट कंपोनेंट देखते हैं। इससे आप लोगों को सिर्फ देखिएगा, इससे आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि एनटी के जो इस वक्त पोस्ट्स कह रहे कि आधे कह रहे कि ढाई सौ होंगे पोस्ट्स, यानी टू फिफ्टी प्लस पोस्ट्स होंगे या कुछ बारह सौ पोस्ट्स होंगे। तो वो जो भी है, जितने भी पोस्ट्स होंगे उनके लिए आपको पहले से प्रिपेयर होना है। आपको आपके मन में यही होना चाहिए कि हमें एग्ज़ाम फेस करना है एनटी का और उसे क्रैक करना है। तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी ही करनी है। कुछ क्वेश्चंस बहुत ही इजी आपको यहाँ पे मिलेंगे। ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं हमेशा, आप यहाँ पे इसको आराम से पढ़ सकते हो। देखिएगा उसके बाद फिर ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्शन सेकंड जो है वो जनरल स्टडीज़ का है। एक आप जनरल इंग्लिश का कंपोनेंट आप उठा उठा सकते हो अभी से ही, अभी से ही आप इसकी तैयारी कर सकते हो जनरल इंग्लिश की। और जनरल स्टडीज़ का पोर्शन, अब जनरल स्टडीज़ में हमने देखा कि जनरल स्टडीज़ इतना कोई छोटा पोर्शन नहीं है, बहुत बड़ा पोर्शन है। जनरल स्टडीज़ में साइंस भी आती है, इकॉनमी भी आती है, इंडियन जियोग्राफी भी आती है, इंडियन हिस्ट्री भी आती है, और इसमें फिर लेक्स रिवर्स अलग से पूछे जाते हैं, फिजियोग्राफिक डिवीजन, पॉलिटिकल डिवीजन, उसके बाद फिर टैक्सेस से रिलेटेड क्वेश्चंस, रीऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस। आपको करना ऐसा होगा कि आपको जनरल स्टडीज़ में, यानी जनरल स्टडीज़ में आपको ऐसा करना होगा, देखिए इंडियन हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री आप कंप्लीट कर लीजिएगा। इंडियन हिस्ट्री, क्योंकि इंडियन हिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाते हैं, आते ही आते हैं, सिलेबस में होता ही होता है, आप इसको आप देख लीजिएगा। जनरल साइंस का मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि आप जनरल साइंस अभी से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जनरल साइंस में इन्होंने क्या किया कि कभी कभार ये जनरल साइंस के क्वेश्चंस भी पूछते हैं और कभी कभार नहीं पूछते, नहीं होता है सिलेबस में। तो अभी फ़िलहाल आप जनरल स्टडीज़ में हिस्ट्री पोर्शन को आप इम्पोर्टेंस दीजिएगा और करंट के साथ साथ आप टच में रहिएगा। ये वाला आप और देखिएगा यहाँ पे इकोनॉमी भी, मैं इकोनॉमी भी आप थोड़ा सा ऊपर से आप देख सकते हो। फ़िलहाल आप यहाँ पे हिस्ट्री का क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि who among the following conferred the title of father of nation on Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi को इनमें से किसने फादर ऑफ नेशन टाइटल दिया था? तो आपको ये कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि father of nation Mahatma Gandhi को किसने दिया था। हालांकि उनके बीच में यहाँ से थोड़ा सा आइडिया मैं आपको दूंगा कि इनके बीच में आपस में टसल था जिसने इसको टाइटल दिया। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। उसके बाद फिर उस वक्त जब 2018 में एनटी के पोस्टर्स निकले थे तो सार्क से भी क्वेश्चंस पूछे गए। तो, तो फिलहाल आप जनरल स्टडीज़ को आप ऐसे ही रख लीजिएगा। हाँ, जनरल स्टडीज़ में आप एक और पोर्शन है जो कि बहुत ज़बरदस्त है, आगे उसके बारे में आपको आ, मैं बताऊंगा। ये वाला पार्ट जो है वो हम देख सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। अब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में डिफरेंट पार्ट्स है, part one, part second, part third, fundamental rights part four, उसके बाद फिर पार्ट फाइव प्रेसिडेंट, इस इन सबको आपको पढ़ना ही पढ़ना है। लेकिन आ, जब तक ना सिलेबस आएगा तब तक आप इस पार्ट को ऐसे ही रख लीजिएगा, इस सेक्शन को आप ऐसे ही रख लीजिएगा, इसको टच मत कर लीजिएगा। हाँ, आपके पास नॉलेज होगी ज़रूर, वो अलग बात है, लेकिन आप इसको आप टच नहीं कर सकते हो क्योंकि अभी क्योंकि बहुत बड़ा पोर्शन है ये, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया बहुत बड़ा है। उसके बाद ये वाला देखिएगा, हमने ऑलरेडी इसके रिलेटेड क्लासेस स्टार्ट किए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है लेक्चर्स की। वन थाउजेंड, पहले यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर दूंगा, वन थाउजेंड आपको वन लाइनर क्वेश्चंस मिलेंगे रिलेटेड टू जम्मू कश्मीर, और जीके ऑफ जम्मू एंड कश्मीर से क्वेश्चंस आपको आएंगे ही आएंगे। और आपको पता है कि जम्मू कश्मीर की जीके क्या है, हर डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ना है, उसके टूरिस्ट डेस्टिनेशंस के बारे में, जियोग्राफी के बारे में, हिस्ट्री के बारे में। ऑलरेडी हम लोग क्लासेस ले रहे हैं, आप लोगों को वीडियोस अपलोड कर रहे हैं, आपको बस सिर्फ करना इतना है कि वीडियोस को देखना है, शेयर भी करना है और लाइक भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है।
अब ये वाला पार्ट जो है वो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है, ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिएगा ये पहले बहुत सिंपल से साधारण सा क्वेश्चन पूछा जाता था। Gulmarg is most Gulmarg is Kashmir is most popular tourist resort, definitely it is it is famously known as, इसे क्या कहा जाता है? तो आपको ये आंसर भी बताना होगा कमेंट बॉक्स में। गुलमर्ग का दूसरा नाम क्या है या इसे क्या कहा जाता है, इसे कौन से नाम से पुकारा जाता है, दूसरा इसका दूसरा नाम क्या है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में पूछा गया है क्वेश्चन यहाँ पे। ये जीके ऑफ जम्मू कश्मीर है और जीके ऑफ जम्मू कश्मीर के ट्वेंटी मार्क्स से ट्वेंटी मार्क्स बहुत बड़ा एक वैल्यू रखता है, मार्जिन होता है और बहुत बड़ा एक वेटेज है ट्वेंटी मार्क्स के। सो आपको अभी से ही करना क्या होगा, जम्मू कश्मीर से रिलेटेड जो भी पार्ट है, हाँ उसमें सिर्फ आप ऐड ये कर सकते हो, जम्मू कश्मीर में रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट को ऐड कर सकते हो, उसको पढ़ना है बस, बाकी बाकी वही है जो स्टैटिक पोर्शन है उसी को पढ़ना है। उसके बाद फिर जम्मू कश्मीर से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, यहाँ पे एक आ, हमने ऑलरेडी ये क्वेश्चन पढ़ा है, मैं ये क्वेश्चन फिर से पढ़ लेता हूँ, यहाँ पे आप फिर देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को। Just a minute. A fort built by Raja Bahulochan 3000 years ago and approximately and remains to be oldest and the most iconic of all monumental marvels in Jammu. This fort is known as, कौन सा फोर्ट है यहाँ पे ये आपको पता होना चाहिए, बागे बहु फोर्ट है ये। सो ये सिंपल सा क्वेश्चन आंसर है। तो ये तभी पता चलेगा क्योंकि हमने ऑलरेडी हिस्ट्री ऑफ जम्मू भी कंप्लीट किया है, तो उसी में ये क्वेश्चन है। हिस्ट्री ऑफ कश्मीर भी किया है, history of Jammu and Kashmir वो भी आज हमने कंप्लीट किया। लेक्चर का जो है डिस्क्रिप्शन में लेक्चर के लिंक है वो आप देख लीजिएगा। उसके बाद ये वाला पार्ट मेंसुरेशन, मेंसुरेशन के भी कम से कम उन्होंने पंद्रह मार्क्स रखे। मेंसुरेशन होगा ही होगा, डेफिनेटली होगा, क्योंकि नायब तहसीलदार और पटवारी का एग्ज़ाम अगर होगा तो मेंसुरेशन होना बहुत लाजमी है। मेंसुरेशन से क्वेश्चंस होंगे ही होंगे। तो ये जो 120 क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो ये 120 क्वेश्चन है। और मेंसुरेशन आपको पता ही है कि उसमें क्या-क्या आता है, कि एरिया निकालना या बाकी चीज़ें जो है वो आपको खुद देख लेना है। लेकिन फ़िलहाल आपको इंग्लिश, जनरल इंग्लिश को आप मजबूत बना लीजिएगा। उसके साथ साथ जो जनरल स्टडीज़ है, मैं जनरल स्टडीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें से इंडियन हिस्ट्री आप फ़िलहाल उठा लीजिएगा। और उसके साथ साथ आप आ, आ, जम्मू कश्मीर से रिलेटेड जो जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, उसके रिलेटेड लेक्चर्स को आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छी तरह से। और ये जो प्रीवियस पेपर हम हमने यहाँ पे लाया, इसका सिर्फ एक मकसद था कि आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया मिले कि पास्ट में जो पेपर आया है वो कैसा पेपर आया है।
उसका कहाँ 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 से क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो ये थोड़ा सा आइडिया है। हाँ, सिलेबस इतना ये, ये तो नहीं कह सकती कि सिलेबस यही होगा, सिलेबस डिफरेंट भी हो सकता है, इससे मुख्तलिफ सिलेबस हो सकता है, लेकिन ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगी क्योंकि जनरल इंग्लिश हमेशा ही पूछा जाता है और जम्मू कश्मीर से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा ही पूछे जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। और आपको जो हमने क्वेश्चन पूछा था कि फादर ऑफ नेशन जो महात्मा गांधी को दिया था वो टाइटल किसने दिया था, और उसके साथ साथ गुलमर्ग को कौन से दूसरे नाम से जाना जाता है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर लीजिएगा। Thank you very much.